friends, रोज़ एक सा खाना खाकर अगर आप पक चुके हैं तो इस तरह का टेस्टी सा ragi vegetable soup हम बनाना आपको सिखाएँगे, जिसमें थोड़ा पनीर की मात्रा भी होगी। पहले हम फ्रेश अंकुरित ragi को पीस लेंगे, उसके बाद सारी अपनी सब्जियाँ चॉप करेंगे। इस ragi soup इसके 100 ग्राम के अंदर आपको बॉडी को 49% नीड कैल्शियम की कंप्लीट करता है। अलॉन्ग विथ कैल्शियम ragi के अंदर फास्फोरस भी होता है और which works to with calcium to strengthen your bones and teeth. शरीर के हड्डियाँ और दांत को भी ये ताकत देता है और बीमारियों से प्रिवेंट करता है। ऑस्टियोपोरोसिस की समस्या को भी रिड्यूस करता है, जिससे हमारी बॉडी में जो हड्डियाँ हैं वो उनमें फ्रैक्चर नहीं होता। और आप इसमें production of mother milk, mother milk means दूध को बढ़ाता है माओ में होने की संग। Ragi साउथ इंडियंस बहुत लेते हैं, हाई प्रोटीन इसमें होता है, नेचुरल फाइबर होता है, Weight Loss एजेंट्स होते हैं इसके अंदर। ये शुगर और हार्ट की समस्या और कोलेस्ट्रॉल की समस्या को भी रिड्यूस करता है। का ये vegetable soup थोड़ा सा हम घी डालेंगे और एक चम्मच ragi जो क्रैकल होगी, घी गर्म होने के बाद ही आपको डालना है ताकि ये पॉपअप हो। उसके बाद जीरा, आप जानते हैं जीरा थोड़ा जल्दी से क्रैकल हो जाता है ragi की अपेक्षा, तो पहले राई डाला हमने। उसके बाद करी पत्ते और थोड़े से तेजपात जो हमारे सूप को काफ़ी अच्छा फ्लेवर देगा, साथ ही साथ हेल्दी भी बनाएगा। इसमें हम साल्ट डाल देंगे और चॉप्ड ओनियन। ओनियन के अंदर जब साल्ट डाल देते हैं तो ये जल्दी से हमारे प्याज को गला देगा और जिससे हमारी प्याज जल्दी से सॉफ्ट होगी, यानी इसका कुकिंग टाइम को कम कर देता है। इसमें थोड़ा सा आप मसाला ऐड कर सकते हैं और फिर इसे धीमे धीमे मिक्स कीजिएगा। ये ragi जो होती है बालों के लिए भी अच्छी होती है। इसमें थोड़ा सा लहसुन डाला है, जिसमें हमारे बॉडी में होने वाले जो इन्फ्लेमेशन होता है उसको भी हमारा लहसुन जो है कम करता है और काफ़ी हेल्दी और टेस्टी हमारी रेसिपी को बनाता है। इसके अंदर हम ताज़े भुट्टे डाल रहे हैं और चॉप्ड गाजर एक। आप कोई भी सब्ज़ी, शिमला मिर्च वगैरह भी डाल सकते हैं। हमारे पास आज नहीं थी और मैं ragi के सूप बनाने के लिए पहले से प्रिपेयर नहीं थी, तो जो हमारे पास था वही मैंने डाल दिया। और ये मैं अपना डिनर प्रिपेयर कर रही हूँ। इससे एक वीक आप जब इस तरह की रेसिपी ragi का लेंगे तो आपका Weight Loss भी हो जाता है और साथ ही साथ आपको गैस भी नहीं बनेगी। इसे हम थोड़ी-थोड़ी देर पे ढक देंगे मीडियम फ्लेम पे, क्योंकि इसे हमने कुक नहीं किया है। तो तीन, चार से पाँच मिनट हो गए हैं इसे। फिर थोड़ा सा जब एक क्रंची टाइप का हो गया है तो पानी डाल देंगे। और अब हम ragi का जो आटा अपना पीसे हैं उसे हम पानी में डाल देंगे। एक कटोरी, दो कटोरी पानी हमने पहले डाला, एक कटोरी पानी में हम चार बड़े चम्मच सूप के लिए ragi लेंगे, यानी बड़े, यानी जिससे हम खाना खाते हैं उसी चम्मच से, आप बड़ी कड़छी से मत ले लीजिएगा। और फिर जब पानी बॉयल हो जाए तो सूप के अंदर हम ये अपना ragi का पाउडर भी डाल देंगे और इसे चलाते जाएँगे। और उसमें थोड़ा सा हमने फ्रेश क्रश करके काली मिर्च डाला है, आठ से दस दाने, और हमारा टेस्टी सा ये सूप तैयार हो गया। इसमें थोड़ा सा हमने टमाटर डाल दिए हैं जिससे इसका स्वाद और अच्छा हो जाए। डालने के बाद इसे हमें थोड़ी देर तक चलाना होगा, यानी मिक्स करना होगा ताकि गुठलियाँ ना पड़ें। फिर इसमें हम क्रश करके अपने थोड़ी सी अदरक डाल रहे हैं, तड़के में नहीं डाले थे, ये फ्रेश डाल रहे हैं जो हमारे सूप को काफ़ी अच्छा स्वाद देगा। इसके बाद देखिए हमने घी लिया है और तड़का पैन में घी लिया है, क्योंकि हमने मैरिनेट करके रखा है पनीर और उसे अच्छे से भून लेंगे। थोड़ा सा राई डाल चाहें तो डाल सकते हैं, पर हमने राई नहीं लिया है क्योंकि तड़के के वाले पैन में सिर्फ घी डालकर हमने भूना। ये टेस्टी सा सूप हमारा तैयार हो गया। ठंडा होने पे ये और ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा। और इसके बाद इसमें करी पत्ते डालेंगे और फिर थोड़ा सा तड़का पैन को फिर से हम गैस पे गरम कर ले रहे हैं। और यहाँ हम चॉप्ड अपने थोड़े से बेजल लीफ लिए थे, आप धनिया भी डाल सकते हैं। और इस तरह से सूप में हमने अपनी इस पनीर को मिक्स कर दिया है। देखिए टेस्टी सा ऊपर से ऐड करके डाला है, बहुत ही टेस्टी सूप तैयार तैयार है। अगर आपको हमारे सूप बनाने की ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। नेक्स्ट रेसिपी के साथ हम फिर मिलते हैं। Thank you.